अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम जो आर्टिकल डिस्कस कर रहे थे ऑलरेडी उसके अंदर हम देखने जाएंगे कि एक और इंटरेस्टिंग टर्म यूज़ हुई है जिसका नाम है पैराफैक्स, और वो क्या है और Pre-Reading Strategies में पैराफैक्स का क्या रोल है और वो किस तरीके से बच्चों को हेल्प आउट करती है बेहतर तरीके से अपने टेक्स्ट को समझने में। सो, हम एक आर्टिकल को डिस्कस कर रहे हैं, ऑलरेडी आपको पता है वो आर्टिकल रिटन है हॉल, स्ट्रेंजलैंड और स्क्वाट्स ने लिखा था और इसका बड़ा ही इंटरेस्टिंग नेम है what happens before book reading starts. So ये आर्टिकल किस बारे में है कि जब टीचर कोई भी किताब क्लास में लेके जाती हैं, चाहे वो डिजिटल है या वो प्रिंट में है, तो ये चीज़ तो मैटर करती है या नहीं करती, रिसर्च इसको बहुत सपोर्ट नहीं करती कि आया प्रिंट बुक बेहतर है बच्चों को लिटरेसी स्किल डेवलप करने में या आपकी डिजिटल बुक सपोर्ट करती है बेहतर तरीके से। पर तीन चीज़ें बहुत सपोर्ट करती हैं अकॉर्डिंग टू this article. एक ये कि बच्चे जो हैं जॉइंट अटेंशन उनकी किसी तरीके से इंगेज की जाए, उनका प्रायर नॉलेज जो है उसको जो है मोटिवेट किया जाए कि बच्चे उसके बारे में सोचें और आपसे डिस्कस करें। और तीसरी चीज़ जो हमें लिटरेचर बताता है वो बताता है पैराफैक्स के बारे में, जो कि अभी हम पढ़ने जा रहे हैं। सो, इस आर्टिकल में हम ये देखने जा रहे हैं कि टीचर अगर एक मीनिंगफुल डिस्कशन इंगेज करता है बच्चों के साथ बुक पढ़ने से पहले, चाहे वो डिजिटल हो या वो प्रिंट हो, तो उसके क्या फ़ायदे हासिल होते हैं। तो अब इसके अंदर हम देखेंगे कि पैराफैक्स क्या है। आप पैराफैक्स के अंदर वो तमाम टेक्सचुअल कंपोनेंट मौजूद होते हैं जो कि किताब में उसके टेक्स्ट के साथ साथ मौजूद हो सकते हैं। आ, वो तमाम के तमाम चीज़ें पैराफैक्स कहलाती हैं, चाहे वो इलस्ट्रेशंस हों, चाहे वहाँ कोई स्टैम्प्स लगी हों, चाहे वहाँ पे कोई कंपनी का नाम लिखा हो, आ, या पेज जो लेआउट है उसके ऊपर जो भी चीज़ें हैं, जो भी वर्ड्स हैं, जो भी इलस्ट्रेशन है, वो तमाम की तमाम, चाहे उसका फ्रंट कवर हो, आ, वो तमाम की तमाम पैराफैक्स की टर्म के अंदर इस्तेमाल होती हैं। तो अब ये जो फीचर है वो उसका फ्रंट पेज भी हो सकता है, उसकी इलस्ट्रेशन भी हो सकती है, उसका कॉलोफोन भी हो सकता है, और पब्लिशर का नाम भी हो सकता है, कंपनी का नाम भी हो सकता है, आपके इलस्ट्रेटर का नाम भी हो सकता है, ऑथर का नाम भी हो सकता है। ये तमाम चीज़ें पैराफैक्स के अंदर आती हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये तमाम चीज़ें बच्चों को कैसे सपोर्ट करती हैं बुक्स के ऊपर जॉइंट फोकस और अटेंशन देने के लिए या उनके प्रायर नॉलेज को एक्सप्लोर करने के लिए। जब हम पैराफैक्स बच्चों के साथ पढ़ाते हैं या हम उन्हें आइडेंटिफाई करते हैं किताब शुरू करने से पहले, तो उसका एक फ़ायदा ये होता है कि बच्चे रेडी हो जाते हैं किताब पढ़ने के लिए और उसके डिफरेंट किस्म के बच्चों के अटेंशन के ऊपर इफ़ेक्ट होते हैं। इसका जो सबसे इम्पॉर्टेंट रोल होता है वो ये होता है कि बच्चे बुक की स्टोरी पे इंगेज होने से पहले ही बुक के टाइटल को देखते हैं, उसके पब्लिशर को देखते हैं, उसमें दी हुई डिटेल्स को देखते हैं। अगर बुक की बैक साइड पे लिखा हुआ है ये कब पब्लिश हुई थी, ऑथर ने ये क्यों लिखी थी, तो उन्हें पहले ही कुछ ना कुछ जो है आ, उनको समझ आ जाती है कि किताब में किस किस्म की कहानी होगी और उस कहानी का प्लॉट क्या होगा और ऑथर की इंस्पिरेशन क्या है और उसने ये क्यों लिखी। जब ये सब पढ़ने लगते हैं तो पढ़ने से पहले ही उनकी अटेंशन जो है फोकस हो जाती है और वो इंटरेस्ट लेते हैं इन तमाम चीज़ों के अंदर और उन्हें ये पता चल जाता है कि इसका बैकग्राउंड क्या है इस किताब का और ऑथर का या इलस्ट्रेटर की जो है वो इंस्पिरेशन क्या है, और ये सब वो किताब पढ़ने से पहले जानते हैं और उसके बाद उनको किताब पढ़ने में और मज़ीद इंटरेस्ट डेवलप हो सकता है। पैराफैक्स जो है वो आपको बताता है, वो आपको प्रिपेयर करता है कि जो आप कहानी पढ़ने जा रहे हैं इसके अंदर आप क्या देखेंगे और किस किस्म की बातें देखेंगे। ऑथर ने जो अपना एंड नोट दिया हुआ है उसके ऊपर उसने क्या लिखा है कि वो ये कहानी क्यों लिख रहा है, आ, वो कहाँ से इंस्पायर हुआ, वो कौन है, वो किस मुल्क का है। तो बुनियादी तौर पे आपको प्रिपेयर किया जाता है और आपको एक किस्म की आ, एक प्रायर इन्फॉर्मेशन दी जाती है जिसके थ्रू वो इन्फॉर्मेशन जब आपको मिलती है तो उसके अंदर इतने मज़ेदार कंटेंट होते हैं कि आप उस कहानी को किसी और तरीके से समझते हैं अगर आप पैराफैक्स को ना समझें तो। पैराफैक्स के अंदर क्योंकि विजुअल एलिमेंट्स भी मौजूद होते हैं, वर्बल एलिमेंट्स भी मौजूद होते हैं, तो जब हम बच्चों के साथ पैराफैक्स में हम डिस्कस करते हैं ये तमाम चीज़ें कि हम ऑथर का पॉइंट ऑफ व्यू चेक करते हैं, तो आप विजुअल और टेक्स्ट दोनों को पढ़ रहे होते हैं और कहानी पढ़ने से पहले आ, उसका रोड मैप आप क्लियर कर रहे होते हैं कि कहानी क्या होगी। आप पैराफैक्स बड़ी मीनिंगफुल पोटेंशियल रखता है, बड़े अच्छे तरीके से आपको एम्पावर करता है। जब आप पैराफैक्स पढ़ के कहानी पढ़ते हैं या प्रीफेस पढ़ के आप कोई आर्टिकल या बुक पढ़ते हैं तो डेफिनेटली आपकी अंडरस्टैंडिंग डिफरेंट होती है। अगर आप उसे पढ़े बगैर पढ़ें तो आपकी अंडरस्टैंडिंग किताब के बारे में, कहानी के बारे में कुछ और होगी, आपकी इंटरप्रिटेशन जो है वो चेंज हो जाएगी, पैराफैक्स उसे इफ़ेक्ट करता है। आप पैराफैक्स चाहे उसके अंदर जो एलिमेंट्स मौजूद हैं वो एक्सप्लिसिटली या डायरेक्टली आपके टेक्स्ट का हिस्सा हो ना हो जो आप पढ़ने जा रहे हैं, पर वो उसको इन्फ्लुएंस ज़रूर करते हैं कि आप जो पढ़ने जा रहे हैं आप उसे कैसे समझेंगे, आप उसे क्या नतीजा निकालेंगे और आपको वो कैसे समझ आएगा। अब हम ई बुक्स की बात कर लेते हैं। ई बुक्स के अंदर और हमारे पास चाहे प्रिंट बुक हो उसमें बहुत सी सिमिलैरिटीज़ हैं, बहुत से डिफरेंसेस मौजूद हैं। आप पिक्चर बुक में एक चीज़ ये आती है जब हम पैराफैक्स की बात करते हैं आ, तो डेफिनेटली उसके अंदर वो फीचर्स नहीं होते जैसे कि हमारे प्रिंट बुक के अंदर मौजूद होते हैं, पर वो क्या डिफरेंट फीचर्स हैं जो मौजूद हो सकते हैं और हम उन्हें पैराफैक्स में स्टडी कर सकते हैं। ओपनिंग पेज कैसा है, उसका फीचर कैसा है, उसके टाइटल को आप टच कर सकते हैं, टाइटल बड़ा हो सकता है, छोटा हो सकता है, ब्लैक एंड वाइट है आ, या उसमें कोई मूवमेंट है उस पर और क्या कुछ लिखा हुआ है, आ, क्या इलस्ट्रेटर का नाम लिखा हुआ है, क्या ऑथर का नाम लिखा हुआ है और कवर पेज किस तरह आपको ई बुक पे दिखता है, आप ये डिस्कस करते हैं बच्चों को।
ई बुक बुनियादी तौर पे दिखा के। और आगे हम पढ़ेंगे कि जब हमारे पास ई बुक होती है तो हम उसे कैसे सर्कुलेट करते हैं अपने रीडिंग सर्कल के अंदर, जब हम बच्चों के साथ एक सर्कल में बैठे होते हैं। ये भी फीचर्स पैराफैक्स के अंदर आ सकते हैं, Paratext के अंदर, कि उसके अंदर क्या कोई म्यूज़िकल एलिमेंट्स मौजूद हैं कि जब आप बुक का, का फर्स्ट ही पेज खोलते हो या उस पर क्लिक करते हो तो क्या कोई म्यूज़िक बजता है या कोई इंटरेक्टिव मूवमेंट जो है उसके अंदर नज़र आती है बच्चों को या नज़र नहीं आती। ये सब चीज़ें जो हैं आइडेंटिफाई की जा सकती हैं, उन्हें इंजॉय किया जा सकता है, उनको डिस्कस किया जा सकता है, या क्या हैं, ये क्यों हैं, इससे आप क्या अंदाज़ा लगा रहे हैं। आ, कुछ ऐप्स ऐसे होते हैं हमारे पास ई बुक के अंदर जिनके अंदर इंस्ट्रक्शन मैनुअल मौजूद होते हैं जो ऑलरेडी आपको बता रहे होते हैं कि आपने इस किताब को कैसे पढ़ना है, इसमें क्या फ़ीचर्स हैं और आप उनको कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। उन्हें भी पढ़ा जा सकता है। उनको पढ़ने के बाद जब हम किताब पढ़ते हैं और फीचर इस्तेमाल करते हैं तो डेफिनेटली हमारी अंडरस्टैंडिंग और हमारा जो एक्सपीरियंस है किताब के साथ वो कुछ और होगा। पैराफैक्स जो है ऐप, उसके अंदर मेन्यूज़ भी इंक्लूडेड होते हैं जिसके अंदर पेज नंबर लिखा होता है, सेटिंग और इन्फॉर्मेशन ई बुक के बारे में लिखी होती है। आ, कुछ हमारे पास ई बुक्स ऐसी होती हैं जिसके अंदर सीमियोटिक रिसोर्सेज जो हैं वो ऑलरेडी अवेलेबल होते हैं। मिसाल के तौर पर उनके अंदर म्यूज़िक हो सकता है, उसके अंदर एनिमेशन हो सकती है। आप बच्चे जो हैं वो उसे पहले ही एक्सप्लोर कर सकते हैं कि किस किस्म का म्यूज़िक है, किस किस्म की एनिमेशन है, कौन सी गेम है। आ, उससे उन्हें अंदाज़ा हो सकता है कि इलस्ट्रेटर ने और किताब के ऑथर ने कितनी एस्थेटिकली इन दोनों चीज़ों को मर्ज करके एक किताब बनाई है, वो उसको अप्रिशिएट कर सकते हैं और कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, अच्छा डायलॉग बना सकते हैं, अच्छी डिस्कशन हो सकती है किताब शुरू करने से पहले, जो कि किताब की इंगेजमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है।